पुर्वाचल के जनपदों से कच्छो तसकरी रुकने का नाम ही नहीं ले रही है तसकर यहां के तालावों से कच्छों को पकड़ कर बंगाल ले जाकर मोटी कमाई करते हैं आज एक बार फिर जी आरपी और आरपी एफ टीम ने सयुक्त अभियान में बड़ी सफलता हासिल किये ये दोनों टीमें अमरिसर से हाबड़ा जा रही ट्रेन से जोनपुर सिटी रेलवे स्टेशन पर चेकिंग के दोरान 500 कच्छों के साथ एक लड़की को भी हिरासत मिलिया कच्छों की कीमत तकरीबन 50 करोड रुपे बताई जा रही है ट्रेन में बहारी संख्या में कच्छों मिलने से यात्रियों में संसनी फेल गई जानकर एनुसार अम्रिसर से हाबडा जारी ट्रेन आज जोनपुर सिटी रेल वेस्टेशन पर रुकी ट्रेन रुकते ही जी आरपी और आरपी एफ की टीम संदिग्द व्यक्ति और आपती जिनक समानों की चेकिंग करना शुरू कर दी इसी दर्मियान जनरल बोगी में सत्रा बेक दिखाई दिये जिने खोल कर देखा तो उसमें कच हुए बरे थे इसी बीच इसे ले जाने वाली एक लड़की भागने लगी दोनों टीमों ने उनसे हिरासत में ले लिया है और पूश्ता शुरू कर दी गिरबतारी की गई लड़की ने अपना जुर्म कबोल करते हुए कहा कि मैं पहली बार आई हूँ इस दलदल में मेरी बड़ी बहन ने लाया है तसकरी के संबंद में अभियान चलना है वह लगातार पहले से भी निर्देशन मिलते रहे हैं इसके ताहत हम लोग मैं तो था हम राकमचारियों के लगातार गाड़ियों को चेक करना पर फॉर्म पे आने जाने वालों को इसी करम में एक सुचना के करम में हमने आज एक तीस पच्चास पंजाब से चलके हाबरा तक जाने वाली गाड़ी जंक्चन सीटी पर एस वन और एस टू के कोंच से करीब सत्रा पाइकेट पिट्ठू बाए गाए गाए कुछ बोरे है और करीब पांच सो के आसपास कच्वे पकड़े गाए इसके साथ एक लड़की है सोनम उर्फ पूजा कुमारी डॉडर आप पहुन कुमार पतरकट निवासी पकड़ी पियस पेपर पूर सुल्तानपूर की रहने वाली है मौके से यही मिली है जैसा किसने बता भी रही है कि मेरी एक बड़ी बहन भी है जिसका नाम रेखा दे भी है वाई फाफ अनुश कुमार पतरकट जिसके साथ यह बंगौल जा रही थी विक्री के संबन्द में पुछने पर अभी तक इसने यही बताया है कि मैं पहली बार जा रही थी जबकि बता रही कि देदी हमारी पहले विक्राग दूबार गई है और इसी करम में हम लोग अभी आवशक करवाई कर रहे हैं कि देखे जैसा कि मुझे अभी तक जनकारी है कि कच्छुए के पिछले भाग में जो एक तरफ उपना शहर निकालता है और पिछली तरफ एक क्यूट निकलता है जो अंतराश्टी मार्केट मुझे को बताया जाता है कि पच्चास लाख रुपय किलो के असपास विक्ता है जो दवा और कई तरह की दवाओं में काम लिया जाता है इसका और इस हिसाब से मुझे लगता है कि पांच सव करीब पच्छुआ हैं तो संधिंग पांच किलो के आसपास क्यूट इसका सम्भावता क्लोज होगा तो काहिने कहिंए धाई करोनों के आसपास का कीमत है इसके में वालू